तो बनाएंगे आज एकदम लजीज और बहुत ही मज़दार से अलू गोश की रेसिपी और वो भी हम इस मज़दार से अलू कोश को बनाएंगे घर के मसालों से तो चली आएंगे टाइम को वेस्ट के बगएर इस बहुत ही टेस्टी और मज़दार से अलू गोश की रेसिपी को बनाने स्टार्ट करते हैं कोई भी स्टैप मिस न कीजिए लाल सब्सक्राब डिन को क्लिक कीजिए साथ दी गई बेल अकन को प्रेस कीजिए तांके मेरी मज़दार से पी का नोटिफिकेशन आप भी पास सकें शिरन तम जब दीजे तो मज़दार से अलू गोश को बनाने के लिए सबसे पहला एक प्लेशर कुकर में हाफ कप ऑईल एट करेंगे कि जब ऑईल हलका सा गरम हो जाएगा तो हम इसमें प्याज एट करेंगे दो अदर और ने हमने चॉप सा कट किया हुआ है और अब अच्छी तरह से मिक्स करेंगे और प्याजोको जो हो हम सौत्य होने तक फ्राइ करेंगे मतलब कि हलकी से सॉफ्ट हो जाने चाहिए जा कलर जा वहां बिल्कुल भी ч makan करेंगे गोश एड़ करने के बाद हम अच्छी तरह से मिक्सिंग करेंगे और यकीन माने घर के मसालों से इतना मज़दार सा यालो गोश बनेगा कि आप लेटे ही चट जाएंगे तो अब आपने अच्छी तरह से जो है वो गोश की भुनाई करनी है जब तक कि गोश का कलर जो है वो बहुत अच्छे से चेंच नहीं हो जाता क्योंकि आप जितनी अच्छे से गोश की भुनाई करेंगे इतना ही मज़दार सा अलो गोश बनेगा तो लगब दो मिनट हो चुके हैं गोश की भुनाई करते वे इसके साथ हमने कुछ मसाले ले लिये हैं एक टुकरा जवत्री का तीन से चार सबस इलाइची एक काली इलाइची एक बादियान का फूल और कुछ दालचीनी स्टिक तकरीबन दो से तीन अदद और मिक्स करर मसाला है जिसमें लॉंग और गॉलकाली मिट्स भी हैं तू डेबल स्पून हमने इसमें जिंजर गार्लिक पेश रामिल किया है वन डेबल स्पून नमक अपने टेस्ट के अकॉर्डिंग आप काम ज़दा कर सकते हैं अब अची तरह से मिक्स करेंगे तकरीबन एक मिनट तक आपने यह मसाले अट करने के बाद बनाई कर लेनी है तो जब भी आप अलो गोश बनाए तो आप घोश की ज़ए बहुत अच्छे से बनाई करें इसमें गोश में जो है बहुत मच्दार सा मसालो का फ्लेवर जाएगा तो अब इसमें कुछ इस पैस छीसे हम आप अची तरह से मिक्स करेंगे और अब इसके साट 2 स्बून शामिल करेंगे साबut दनिया फिसा हुऊ और 1 डिबल स्पून का सूरी ने जिलापर सी कुछबू आगी अब अच्छी तरह से मिक्स करेंगे तकरीबन 일반 करने के बाद आप आप किसी भी चीज से measurement करके add कर सकते हैं तो अब पानी शामल करने के बाद पानी में चितरा से बॉल आने देंगे जैसे ही बॉल आएगा तो हम प्रेशर लगा देंगे 22-25 मिनट्स क्योंके यहां पर हमने मटन लिया है उसे गलने में टाइम लगता है तो लीजे हमारे 25 मिनट हो चुके हैं जब अच्छे से बाप निकल गई तो हम कवर को रिमूफ करेंगे इस तरह से तो हमारा जो है परफेक्टली गोष्ट जो है बहुत ही अमेजिंग सा गल चुका है तो अब इसके साथ जो है वह हमने आलू ले ली हैं जो के तीन अदद हैं चोटे साइस के हैं औ तो अब हम अच्छी तरह से मिक्स कर लेंगे और थोड़ा सा हम इसमें शामल कर देंगे हर धनिय की पतियां और दोबारा से मिक्सिंग करेंगे तो अब आपने जो है वह आलू के साथ जो है गोष्ट की बहुत अच्छे से बुनाई करनी है तांके जो हमने मसाले अगर अग आपको जिसलिया से शौर्बा पसंद है आप अतना ही पानी एट कीज़े लेकिन हमें वह आलू गोष्ट शौर्बे वाला पसंद है तो इसलिए हमने तीन ग्लास पानी के शामल किये हैं और जो है मिक्स करने के बाद उपर से हम कवर करेंगे तीन से चार मिनट तक तो तीन स जबदस से इंशाला से गल गई होंगे तो आलू जाहे हैं यहां पर मैं चेक भी करवा देती हूं और गोश तो हमारा परफेक्टी बहुत ही जबदस सा गल चुका है और आलू भी डन है तो मतलब कि आलू और गोश दोनों बहुत ही मजबदस से गल चुके हैं तो इस तरह से बहुत ही मजबदार सा जो है वो आलू गोश आप घर के मसालों से बना सकते हैं पांच से चेहरी में चैट करेंगे जिनें सेंटर से हमने कट लगा लिया है और थोड़ा सा हम हरदनी आट करेंगे मजबदार खूश्बू के लिए तो फानली फ्लेम को आफ करेंगे और मजबदार से अलू गोश को डिशाउट करेंगे तो लीजे बहुत ही टेस्टी और बहुत ही मजबदार सा हमारा ये अलू गोश बनकर बिल्कुल त्यार है आई होब कि ये रेसिपी आपको बहुत ज़दा पसंद आएगी ट्राय जरूर कीजे रेसिपी से स्टेज पर आपको थोड़ी सी बेची लग रहे है तो चैनल को जरूर सब्सक्राइब कर लीजे साधिगी बेल आइकन को प्रेस कीजे तांके इसी तरह से मज़दार इजी और न्यू रेसिपी आपके साथ भी शेयर होती रहें रेसिपी अची लगी है वीडियो को लाइक कीजे अपने फ्रेंड्स और फैमली के साथ शेयर जरूर कीजे तो इसी तरह से एक मज़दार और न्यू रेसिपी के साथ भी मिलेंगे अपना और अपने प्यारों का रखें बहुत दा ख्याल थैंक्स वू वाचिंग अलाफेज